नमस्कार दोस्तों, मैं बसंत मौर्य स्वागत करता हूं आपको हमारे ias point के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम लोग NCERT geography के Class - 8 के चैप्टर नंबर 6 जो है हमारा मानव संसाधन के पार्ट - 2 को कवर करेंगे। जैसा कि हमने पार्ट - 1 को पिछले वीडियो में कवर कर चुका है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, जा करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है पार्ट - 2 का जनसंख्या संगठन। किसी देश की जनसंख्या कितनी भी अधिक हो उसका उस देश के आर्थिक विकास के स्तर से कुछ अंतर नहीं पड़ता। उदाहरण के लिए बांग्लादेश और जापान, ये दोनों देश बहुत घने देश हैं, लेकिन जापान बांग्लादेश से आर्थिक रूप से अधिक विकसित है। जो जापान है वह बांग्लादेश से आर्थिक मतलब सबसे ज़्यादा विकसित देश है, बांग्लादेश से ज़्यादा जापान। एक संसाधन के रूप में लोगों की भूमिका को समझाने के लिए हमें अनेक गुणों के बारे में जानने की आवश्यकता होती है। किसी चीज़ को हमको समझना है तो उसके गुणों से के बारे में अधिक से अधिक जानकारी हमको चाहिए। लोग अपनी आयु, लिंग, साक्षरता स्तर, स्वास्थ्य दशाओं, व्यवसाय और आय के स्तर पर एक दूसरे से भिन्न होते हैं। लोगों की इन विशेषताओं के बारे में जानना आवश्यक है। जनसंख्या संगठन जनसंख्या की संरचना को दर्शाता है। जनसंख्या संगठन हमारे यह जानने में सहायता करता है कि कितने पुरुष और कितनी स्त्रियां हैं, वे किस आयु वर्ग के हैं, कितने शिक्षित हैं और वे किस प्रकार के व्यवसाय में लगे हैं, उनकी आय का क्या स्तर है और दशाएं, स्वस्थ दशाएं कैसी है। एक देश की जनसंख्या संगठन का अध्ययन करने की एक रुचिकर विधि जनसंख्या पिरामिड है, जिसे आयु लिंग पिरामिड कहते हैं। देखिए जनसंख्या घट संगठन होता क्या है। जनसंख्या संगठन से हमें पता चलता है कि हमारे देश में महिलाओं की जनसंख्या कितनी है और पुरुषों की जनसंख्या कितनी है, और हमारे देश में स्वस्थ व्यक्तियों की जनसंख्या कितनी है, और हमारे व्यक्ति हमारे देश की जो जनसंख्या है उनकी आय प्रतिदर क्या है। ये सभी बातें बातें हमें जनसंख्या संगठन के माध्यम से पता चलता है, जैसे कि जनगणना के माध्यम से पता चलता है। एक जनसंख्या पिरामिड दर्शाता है कुल जनसंख्या वायु विभिन्न वायु आयु वर्ग में विभाजित है। उदाहरण से 5 से 9 वर्ष और 10 से 14 वर्ष। कुल जनसंख्या का प्रतिशत इन वर्गों में से प्रत्येक वर्ग में पुरुष और स्त्रियां उपविभाजित हैं। जनसंख्या पिरामिड का आकार उस विशिष्ट देश में रहने वाले लोगों की कहानी बताना बताता है। बच्चों की संख्या 15 वर्ष से नीचे निचले भाग।
देखिए यहाँ पे समझाया गया है डायग्राम के माध्यम से एक जनसंख्या पिरामिड। देखिए कैसे कैसे जनसंख्या, ये हमारी पुरुषों का है या हमारी स्त्रियों की जनसंख्या है। और देखिए यहाँ पे सब उम्र भी दर्शाया गया है कि किन की आयु कितनी है। और इसमें सब देखिए इसमें बताया भी गया है, इसमें ये दो लड़के और लड़के आपस में बातें कर रहे हैं, तो इसको खैर छोड़िए, आगे देखते हैं हम लोग। में दिखाई गई और यह जन्म के स्तर को दर्शाती हैं। ऊपर का आकार वृद्धि लोगों, मतलब ऊपर का आकार जो बूढ़े व्यक्ति होते हैं उनकी है, जो पचहत्तर साल, सत्तर साल, साठ साल की है। जनसंख्या पिरामिड एक देश में आश्रित लोगों की संख्या भी बताता है। जनसंख्या जो पिरामिड होता है, जो जनसंख्या संगठन या लोगों का एक देश में कितने लोग रहते हैं ये भी बताता है। और युवा आश्रित लोग मतलब पंद्रह वर्ष से कम आयु के और वृद्ध आश्रित लोग यानी कि पैंसठ वर्ष से बूढ़े व्यक्ति यानी कि पैंसठ वर्ष से अधिक वाले आश्रित आयु जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। ये सभी किसके जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं? आयु जनसंख्या के अंतर्गत आते हैं। देखिए कार्यरत कार्यरत आयु वर्ग पंद्रह से पैंसठ के लोगों को आर्थिक रूप से सक्रिय वर्ग में रखा गया है। जो युवा नौजवान होते हैं पंद्रह से पैंसठ वर्ष तक जो कार्यरत होते हैं, जो कार्य कर सकते हैं, इनको सक्रिय वर्ग में रखा जाता है। एक देश की जनसंख्या पिरामिड जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों ही ऊंचे हैं, आधार पर चौड़ा है और ऊपर तीव्रता से संकरा हो जाता है। ऐसा इसलिए है कि बहुत से बच्चे जन्म लेते हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर की मृत्यु शैशव काल में ही हो जाती है। बहुत से ऐसे जन्म बच्चे जन्म भी लेते हैं और उनकी बचपन में ही मृत्यु भी हो जाती है और कुछ न किसी कारणवश भी हो जाती है। तो क्या होता है देश में या फिर पूरे पृथ्वी पे जैसे जितना जन्म लेते हैं उतनी मृत्यु भी होती है। केन्या पिरामिड ये है हमारी पुरुष और स्त्रियों की, ये स्त्री है और ये पुरुष है। और कुछ बड़े ही बड़े हो पाते हैं, इसलिए वहाँ वृद्ध लोगों बहुत कम है। इस स्थिति को केन्या पिरामिड द्वारा दर्शाया गया है दर्शाया गया है। जिन देश में मृत्यु दर विशेष रूप से बहुत छोटे बच्चों में कम हो रहे रहे हैं रहे हैं, युवा वायु वर्ग का पिरामिड चौड़ा है, क्योंकि शिशु प्रव्यवस्था तक जीवित रहते हैं। यह भारत के पिरामिड में दृष्टि गोचार होता है। देखिए हमारे चित्र दशमलव आठ में दर्शाया गया है। यहाँ पे देखिए कि इसकी साइज को छोटी कर लें ताकि और छोटे कर लेने दीजिए। हाँ अब सही है, दर्शाता है।
इस प्रकार की जनसंख्या में युवा इच्छा बहुत अधिक है। इसका अर्थ मजबूत और वर्धमान बढ़ती हुई श्रम शक्ति है। जापान जैसे देश में आधार पर पिरामिड संकरा है। घटी मृत्यु दर के कारण अधिक लोग वृद्ध आयु तक पहुँच जाते हैं, यानी कि जब वो बूढ़े होते हैं तब। आइए देखते हैं। कुशल, उत्साही, आशावादी और सकारात्मक दृष्टि जैसा युवा जन किसी दृष्टि राष्ट्र के भविष्य होते हैं। हम भारतवासी भाग्यशाली हैं कि हमारे भारत, हमारे पास संसाधन है। हम जो भारतवासी देश वाले हैं, हम लोग के पास काफ़ी संसाधन है, जिनके वजह से हम अपने राष्ट्र में बहुत सारे सकारात्मक दृष्टि जैसे युवा जन में रहते हैं। देखिए, उन्हें योग्य एवं उत्पादक बनने के लिए, कुशल बनाने के लिए, अवसर प्रदान करने के लिए अवश्य शिक्षित किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, हम लोग का आज का तो चैप्टर समाप्त हो गया। अब हम लोग कल क्लास नाइन्थ की NCERT को कवर करेंगे। तो आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे सभी social media से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाकर के वहाँ से सभी भी हमारे social media पे जुड़ सकते हैं। और कोई भी सहायता, किसी भी प्रकार की कोई भी मदद चाहिए तो आप हमारे नीचे social media पे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।